Hello everyone and welcome back to my YouTube platform Let's Learn CSIR UGC NET Mathematics. साथियों आपका अपने YouTube platform पे बहुत बहुत स्वागत है साथियों। आ, दोस्तों सॉरी कि मैं एक दो दिन से वीडियो नहीं अपडेट कर पा रहा था। आ, थोड़ा साथियों मेरा भी इंटरव्यूज़ वगैरह शेड्यूल है, सो that's why. साथियों मेरी भरपूर कोशिश है कि जो आपका जून में पेपर होगा उसके पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी पॉसिबल रिजल्ट्स होंगे साथियों और PYQ'S वगैरह करवाने का मेरा भरपूर कोशिश रहेगा। और आप लोगों से काइंड रिक्वेस्ट है कि जिस भी टॉपिक पे आप लोग अपने आप को डिफ़िकल्टीज फील कर पा रहे होंगे कि यहाँ पे मैं फंस रहा हूँ, साथियों कमेंट करके ज़रूर बताना कि साथियों किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। ठीक है साथियों, अभी जो मैं करवा रहा हूँ इसमें real_analysis का दो टॉपिक्स मैं लेके चल रहा हूँ, हो सकता है तीन भी हो सकता है। और साथियों मेरी कोशिश है कि क्वेश्चन के थ्रू आपके सारे रिजल्ट्स को और सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स को क्लियर करूँ। तो साथियों Reimann integration है और यूनिफॉर्म कन्वर्जेंसी साथियों, that is one of the very very important topic in entire real analysis. And as you if you are already CSIR NET aspirants साथियों, तो आपको पता होगा इस टॉपिक से हमेशा ही क्वेश्चन आया है। तो मेरी कोशिश रहेगी कि उसको अच्छे से आ, अच्छे से अच्छे तरीके से पेश किया जाए साथियों। तो बिना टाइम गवाए साथियों हम लोग स्टार्ट करते हैं। मुझे उम्मीद है कि साथियों आपके जो प्रीवियस का जो थ्योरी होगा वो डेफिनेटली बहुत अच्छा होगा साथियों। चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं कुछ क्वेश्चंस के थ्रू। एक देखिए क्वेश्चन आया था, ये जितने भी क्वेश्चन है साथियों सभी PYQ'S है जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर बन रखे हैं तो उसी से है। तो हम लोग पहले Reimann integration से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, real_analysis का पोर्शन है साथियों। ये देखिए CSIR UGC NET के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, और साथियों अगर आप बोलें तो गेट, iit_jam, जिनका भी अभी एमपी का भी साथियों mpset का पेपर होने वाला है, उनके लिए भी साथियों this video lecture is going to be very very helpful. So now start करते हैं साथियों। We have a first question. तो हमने एक पहला क्वेश्चन लिया है, आराम से आप देखते जाएँ, बिल्कुल सभी चीज़ें समझ में आती जाएगी आपको। वैसे तो इस टाइप का मैंने बहुत सारा क्वेश्चन आपको करवाया है, फिर भी मेरी बस आपसे गुजारिश है इसके पीछे पीछे का जो साथी थ्योरी है वो आप बिल्कुल भूले नहीं। देखिए साथियों ये क्वेश्चंस पूछा गया और एक जो भी लेने का मन है, वैसे तो इस टाइप का मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए हैं। क्वेश्चन ये है कि is it Riemann integrable और नो, ठीक है ना। क्वेश्चन है साथियों कि ये Riemann integrable है या नहीं, आपको ये चेक करना है। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन राइज होते हैं Reimann integration में, लोअर बाउंड है ना, आ, इसका लोअर इंटीग्रल क्या होगा, अपर इंटीग्रल क्या होगा, है ना, lower Riemann integral, upper Riemann integrable, outer measure क्या होगा, इस टाइप के जितने भी साथियों क्वेश्चन अराइज होते हैं। एक्चुअली आप लोग देखेंगे तो ये पार्ट सी का क्वेश्चन है, ठीक है, पार्ट सी में ही मोस्टली टाइम आया है, तो आराम से आप देखते जाएं। चलिए साथियों सॉल्यूशंस करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। साथियों इस टाइप के हमने क्वेश्चंस पढ़ा था कि this both should be continuous on their and on their own domain. तो साथियों ये भी कंटिन्यूअस फंक्शन है बीइंग अ पॉलिनोमियल, ये भी हमारा कंटिन्यूअस फंक्शन है बीइंग अ पॉलिनोमियल, पहली बात। और सेकेंड साथियों ये दोनों जो सेट है both are dense in R. तो पहला टर्म क्या है, ये कंटिन्यूअस है किस पे, क्यू और क्यू क्लोजर पे, है ना, अपने अपने डोमेन पे ये कंटिन्यूअस है। सेकेंड साथियों ये बोलता है कि Q closure is dense in R, moreover Q complement का closure that is irrational number is also dense in R. तो सपोज इफ एनी, है ना, कोई ऐसा फंक्शन साथियों इस तरह का बिहेवियर रखता है तो आप लोगों को पता है कि फंक्शन, ये फंक्शन साथियों must be continuous, continuous on the point of intersection, point of intersection of ये साथियों इस फंक्शन का और इस फंक्शन का, ठीक है ना, कि जहां पे भी साथियों इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा उसी पॉइंट पे ये फंक्शंस क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा, अदरवाइज कहीं पे भी कंटिन्यूअस नहीं होगा। सो बेसिक बातें ये है, ठीक है, मेरी बातें मुझे उम्मीद है कि समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ये अगर ये दोनों कंडीशन जो सेटिस्फाई कर रहा है तो ये मैंने जनरल बातें बोला, इसके स्पेसिफिकली इसके लिए चल रहे हैं। सो पहले हमको निकालना है कि पॉइंट ऑफ साथियों कंटिन्यूटी क्या है, है ना। आ, ये तो मैंने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बोला, जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स बनेगा वही हमारा पॉइंट ऑफ कंटिन्यूटी बनेगा, ये मैंने यहाँ पे लिखा है साथियों। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के लिए कि x square must be equal to minus x square, so can I write two x square equal to zero. तो साथियों दिस बिकम्स जीरो। सो यहाँ से पता लगा कि function is continuous at exactly one point that is singleton zero. अब साथियों यहाँ देखिए फाइव सिक्स, कभी कभी क्या होता है कि हवाबाजी ना बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए पेपर में, ठीक है ना, क्या दिया है और क्या नहीं दिया है आपको पता है कि continuity is the domain based property. क्या होता है साथियों, डोमेन बेस्ड प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी। तो हमारा डोमेन क्या है, फाइव टू सिक्स। साथियों इसके अंदर तो ये पॉइंट लाई ही नहीं कर रहे है ना, इसलिए कभी-कभी अपना भी दिमाग जरूर लगाइएगा कि पेपर का स्ट्रक्चर क्या हो सकता है। सपोज साथियों यहाँ से अगर ऐसा क्वेश्चन दिया है, सपोज मान लीजिए इंटरवल ये है, ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि point of continuity must be the part of the domain, तो इसका पार्ट नहीं है इसलिए ये नहीं हो सकता। इसलिए हम लोग साथियों कुछ डिस्टिंक्ट लेंगे, तो ये सामने लिया। तो साथियों एक पॉइंट पे ये कंटिन्यूअस है, तो इसका मतलब हुआ है function is discontinuous, continuous in. तो साथियों एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस है तो उसको हटा दीजिए, तो पूरे साथियों ये क्लोज इंटरवल और ये ओपन इंटरवल, इसमें क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस हो गया। मतलब इस एंटायर है ना, रियल नंबर के अंदर साथियों डिसकंटिन्यूअस है, तो मतलब आप कह सकते हैं पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी ये एंटायर सेट बन गया, है ना। अब साथियों यहाँ से मैंने बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स आप लोग को पढ़वाया था कि outer measure of point of discontinuity set का देखें क्या होगा, और मैंने बताया था कि साथियों कुछ भी हमारा इंटरवल होता है उसका जब भी आउटर मेजर निकालते हैं तो उसका लेंथ निकलता है ना, तो इसका जो लेंथ आएगा ये five minus zero that is five and that is what distinct from zero, है ना। और आपने रिजल्ट लर्न कर रखा है ऑलरेडी कि अगर साथियों उसका outer measure distinct from zero होता है, जीरो नहीं होता है, तो this implies जो फंक्शन है never be, never be Reimann integration on zero to five. समझ में आ गया? तो साथियों पहला चीज हमने ये लर्न करा कि ये साथियों क्या है, कभी भी Reimann Integration नहीं हो सकता, ठीक है। एक तो साथियों ये हो गया कि एक मेथड नंबर वन हो गया जो आप रिजल्ट यूज करके आप बना रहे हैं, ठीक है ना। एक साथियों दूसरा भी तरीका है, वो उसका नाम क्या है, एक साथियों सेकेंड मेथड से भी आप लोग बना सकते हैं। मेथड सेकेंड क्या है कि आप लोअर Reimann इंटीग्रेबल निकाल लें, अपर इंटी-, अपर Reimann इंटीग्रेबल निकाल लें और चेक करें कि ठीक है ना कि मतलब दोनों इक्वल होता है कि नहीं। एक तो साथियों ये भी हमारा तरीका है, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं साथियों, जैसे लॉ हम अगलो साथियों अपर Reimann इंटीग्रेबल अगर निकालते हैं फंक्शन का तो क्या आ जाएगा, तो देखिए ये वाला चीज़ है, है ना। So can I write zero to five लेंगे, zero to five x square d x साथियों, तो ये क्या बनेगा एक्स क्यूब बाई थ्री। मान लीजिए अगर आप लोगों को ये भी क्वेश्चन पूछा जाता, बताइए इसका अपर Reimann इंटीग्रेबल क्या है, ठीक है, तो ऐसे लिख देते हैं, ठीक है। और लोअर Reimann इंटीग्रेबल आता साथियों तो ऐसे करते zero to five x square d x, तो इसमें क्या हो जाएगा x cube by three running over zero to three, तो ये देखिए कितना है minus five to three by three. तो साथियों यहाँ से आपको क्या दिख रहा है कि upper Riemann integrable is distinct from lower Riemann integrable, है ना, lower Riemann integration. So that's why function is not Riemann integrable, ठीक है। तो ये दो तरीके से आप लोग साथियों इजी से चेक कर सकते हैं कि कोई भी हमारा जो इंटीग्रेशन है is it Riemann integration और नॉट, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है ये बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। साथ ही एक जो क्वेश्चन कई बार ये तो फंक्शन ऑफ मतलब कंटिन्यूटी में भी पूछ लिया जाता है, एलसीडी में भी पूछा गया है, है ना, लिमिट जब जिसमें आप कंटिन्यूटी साथियों लोग लर्न करते हैं उसमें भी ये क्वेश्चन आया है। और मोर ओवर साथियों अगर आप ये देखें तो रीमान के अंदर भी ये क्वेश्चन आया था, तो इसको समझ लें। तो साथियों मैंने जो बेसिक बातें ये बताया है अभी तक कि अगर ये बाउंडेड होता है साथियों और ये कंटिन्यूअस होता है तो ये मैं बताया कि limit x tending to a positive जैसे आप लोगों ने लर्न किया है, ठीक है ना। आ, ये मैं क्या उसका करवा रहा हूँ, सॉरी साथियों, यू, यूसीपी में चला गया। और function is Riemann integration if and only if outer measure of point of discontinuity should be zero. ये आपने लर्न करा है इफ एंड ओनली इफ, तो इसी प्रॉपर्टी को साथियों मैं यूज कर रहा हूँ। एक दूसरा क्वेश्चन देखिए इसी में साथियों, बस मेरा ये मकसद है कि आप ना अच्छे से समझ पाएँ इसके पीछे का लॉजिक। मुझे उम्मीद है अब एंड मोमेंट होने वाला है, पेपर आने वाला है, आप लोग अच्छे से क्लियर कर लिए होंगे। और इस टाइप का क्वेश्चन, कुछ भी क्वेश्चन रहे आप उसके बेसिक्स पे जाएँ और समझने की कोशिश करें कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या हमसे डिमांड करता है, है ना। चलिए साथ में ये आपका क्वेश्चन है और क्वेश्चन पूछता है, वही क्वेश्चन है कि इज इट Reimann Integration, है ना, ये Reimann Integration है या नहीं। तो हम लोग इसी फॉर्मूले के थ्रू जाएँगे। हमारा पहला काम रहेगा कि point of set of point of discontinuity निकालना, तो इसको करें। तो चलिए साथियों, आपको सिंपल सी मैं बातें बताता हूँ। ये भी कंटिन्यूअस फंक्शन है, ये भी कंटिन्यूअस फंक्शन है, है ना। Since sine x is continuous on their own domain, cos x is साथियों continuous on their own own domain, पहला ये हो गया। सेकेंड क्या है कि Q closure is dense in R, Q complement is का closure dense in R, so that's why, है ना, एक जो रिजल्ट हमने लर्न करा था, function must be continuous on the point of intersection of both functions. So साथियों पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकलेगा, जहां पे दोनों फंक्शन मर्ज होगा, है ना। इसका मतलब है साथियों we are getting tan x equals to one. साथियों पता है इस टाइप का क्वेश्चन होना चाहिए, थोड़ा समझदारी वाला क्वेश्चन देना चाहिए कि ठीक है, ऐसा ना हो कि हम लोग पजल में फंस जाएं। जैसे यहाँ पे जीरो, जीरो टू वन तो दे ही दिया, कुछ और भी दे सकता है आपको, zero to pi by two, कुछ भी जो भी देने का मन है, थोड़ा सावधानी के साथ काम कीजिएगा। Point of intersection also must be the part of the domain, ठीक है ना। तो कुछ कुछ बातें आप जिस स्टैंडर्ड पे हम लोग लर्न कर रहे हैं वहाँ पे समझदारी ज़रूरी होता है साथियों, दैट्स व्हाई I am saying. तो साथियों अगर x इक्वल्स टू एक तो हमारा पाई बाय फोर आपको नेचुरली दिख, दिख जाता है, दूसरा है कि थर्ड क्वाड्रेंट में आपको पता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव कहाँ कहाँ होता है, फर्स्ट में और थर्ड में। तो ये हमारा पाई है, ये है पाई बाय टू, ये zero, three pi by two. तो एक तो हमारा pi plus pi by two होगा, एक एक्चुअली होगा, और दूसरा pi plus pi by four, that is what five pi by four. लेकिन साथियों जो पॉइंट ऑफ कंटिन्यूटी है that must be the member of this, है ना। अदरवाइज अगर किसी आर्बिट्रेरी दे दिया है तब तो आपको बात ही नहीं करना है कितने भी इंटरवल का दे दिया है, ठीक है। चलिए कुछ समझने की कोशिश करते हैं, और भी बहुत सारा चीज़ हो सकता है साथियों, two pi plus pi by four जो जितना भी बनेगा तो वो सब भी हो जाएगा। मतलब आप सिंपल सी बातें मैं बोलूँ तो आप, आप लोग बोल सकते हैं n pi plus pi by four और एन इक्वल्स टू वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, ये सारा हो सकता है। Are you getting my points? तो सब पास है, पास है। मेरा यही कहना था कि ये जो इंटरवल है ना, ये interval something must be different one.
चलिए समझते हैं। तो ये साथियों जो एक्स आया ये क्या है, पॉइंट ऑफ कंटिन्यूटी। ये क्या है, point of continuity, point of continuity. अब जरा समझें यहाँ पे कि how many points of continuity be possible. So x equals to n pi plus pi by four जब लेते हैं, एन कहाँ का मेंबर आया, सेट ऑफ नेचुरल का। N is the member of set of natural, और नेचुरल की कार्डिनलिटी कितनी होती है, नेचुरल है countable set. Are you getting my points? Natural है साथियों काउंटेबल सेट। और ये क्या है, पॉइंट ऑफ कंटिन्यूटी दिया है। मैं इसको लिख देता हूँ, सेट ऑफ पॉइंट ऑफ जो कंटिन्यूटी मिला साथियों वो मिला काउंटेबल, ठीक। तो मैं ये बोलता हूँ कि और ये जो साथियों आपके पास इंटरवल गिवन है ये अनकाउंटेबल है, है ना, मतलब एन आइसोमॉर्फिक टू are कह सकते हैं। तो ये क्या है, अनकाउंटेबल। अनकाउंटेबल की कार्डिनलिटी एलिफ वन। तो साथियों अगर यहाँ से हम लोग बातें करें कि D F point of discontinuity of the function, तो वो क्या होगा कि लाइक जीरो वन का जो भी हमारे पास क्या होगा, आ, इसका साथियों इसका जब आप लोग में साइज लेंगे तो इसमें ये क्या है, अनकाउंटेबल माइनस काउंटेबल। और हम लोगों ने एक चीज़ लर्न करा था काउंटेबिलिटी में, देख रहे हैं काउंटेबिलिटी कितना जगह पे आ रहा है। तो जब भी ऐसा होता है साथियों तो हम लोग मैक्सिमम लेते हैं, अदरवाइज ये आप बोल सकते हैं अनकाउंटेबल में से काउंटेबल को लेस करेंगे तो भी हमारा अनकाउंटेबल ही रहना है। So we are getting uncountably many point of discontinuity. और outer measure of uncountable, outer measure of uncountable, साथियों एक चीज याद रखिएगा यहाँ पे ये वाला ये ले इसके टर्म में मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो आया इसका है ना अनकाउंटेबल जो आया साथियों यहाँ पे वो नॉन जीरो आएगा, है ना, अनकाउंटेबल का आउटर मेजर। लेकिन साथियों एक एक्सेप्शनल केस है जो आप बहुत ही फेमिलियर हैं, और अगर आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन या पीजी किया होगा तो वहाँ पे एक चीज़ आप लोगों ने पढ़ा होगा शायद, क्या है मेजर थ्योरी में साथियों हम लोगों ने ये लर्न करा था कि जो कैंटर सेट है वो अनकाउंटेबल है बट उसका आउटर मेजर जीरो है। तो these are some exceptional case, ठीक है ना। इन जनरल क्या होता है, इन जनरल होता है कि साथियों अगर काउंटेबल सेट है उसका आउटर मेजर जीरो होता है, और अनकाउंट सॉरी काउंटेबल का और अनकाउंटेबल का साथियों आउटर मेजर नॉन जीरो होता है, है ना, साधारणतः ये वाला। तो यहाँ से क्या मतलब मिला साथियों, जो ही आपका आउटर मेजर ये point of discontinuity of the given function is non zero, इसका मतलब ये जो हमारा फंक्शन है is not Riemann integrable, ठीक है। तो साथियों रीमान इंटीग्रेबल नहीं रह गया। तो मुझे उम्मीद है ये बातें सब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। I don't think, uh, अब आपको समझने में कुछ भी प्रॉब्लम होगा।
साथियों आ, कुछ क्वेश्चंस और भी है, इसको भी आप लोग देखें। कभी कभी तो क्या होता है साथियों, कुछ बच्चा वाला क्वेश्चंस दे दिए जाता है और आप लोग है ना आ, बिल्कुल रिजल्ट को आप मेमोरी से बाहर निकाल लेते हैं। तो पेपर में ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा, कभी कभी क्वेश्चन आपको बहुत ईजी भी मिल जाता है। साथियों देखिए, ये क्वेश्चन दिया हुआ है और आपको बोलता है कि f of x equals to n और n x equals to one by n पे ये फंक्शन है और ये जीरो है अदरवाइज वन। तो साथियों यहाँ से देखें कि ये जो हमारा फंक्शन दिया है this is free from the x, है ना, तो एक्स का कोई यहाँ पे रोल नहीं है, तो डायरेक्ट ये दिया हुआ है। तो एन का वैल्यू कुछ भी लेंगे साथियों, यहाँ पे एन का वैल्यू कुछ भी लेते जाएं, one two three dot dot dot, है ना। तो एक्स एक्चुअली इसलिए लिखा गया है कि ये हम अपने डोमेन के अंदर चला जाए, है ना। वन लेंगे तो वन रहेगा साथियों, two three dot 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 ये सब इसका मेंबर रहेगा। एक्स इक्वल्स टू वन लेंगे तो वन रह जाएगा, एक्स इक्वल्स टू टू लेंगे तो हा एक्स इक्वल्स टू हाफ पे इसका वैल्यू टू हो जाएगा, है ना। इस तरह से हम लोग साथियों अगर आप चाहें तो ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं इस टाइप से। तो आपको क्या दिख रहा है कि साथियों एन का वैल्यू आप लोग वन टू थ्री जो भी रखते जाएंगे तो इसका वैल्यू हमेशा इंक्रीज होता जाएगा। मैं कह रहा हूँ कि x equals to one by n रखें और यहाँ पे ये फंक्शन है आपका इस डोम, है ना, डोमेन आपका जीरो टू वन है। तो एक्स का वैल्यू साथियों अगर एन इक्वल्स टू वन रखते हैं तो ये देखिए फंक्शन वन बन जाएगा, एन इक्वल्स टू रखेंगे तो एक्स ये है ना पॉइंट्स तो हमारा वन था, यहाँ पे ये वन बाई टू है, इस तरह से डॉट डॉट डॉट, मतलब पॉइंट्स इसका मेंबर रहेगा लेकिन फंक्शन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, one two three dot dot dot, इस तरह से साथियों इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है। मतलब क्या हुआ, अनबाउंडेड। मतलब ये जो फंक्शन है साथियों क्या है, अनबाउंडेड। और आपने ऑलरेडी लर्न कर रखा है कि है ना, Reimann Integration होने के लिए function must be hundred and ten percent should be bounded. तो साथियों बाउंडेडनेस फेल है, तो function is unbounded implies function never be Reimann integration, कभी भी Reimann Integration नहीं हो सकता। तो कभी-कभी ऐसा भी पागलों वाला भी क्वेश्चन आ जाएगा। साथियों ये थ्री और फोर जो क्वेश्चन है really very very important one, और साथियों मैंने ऑलरेडी आपको बताया है। तो अच्छा साथियों मेरी आपसे एक गुजारिश है कि जो मैं जेईई मेंस और एडवांस का कुछ कुछ पोर्शन में लेके आ रहा हूँ, तो आप देख लीजिएगा अपने सहूलियत के हिसाब से कि आपका अगर आप पार्ट होगा तो उसको देख लिया कीजिएगा, अदरवाइज लीव कर दीजिएगा। वैसे मैं मेंशन कर देता हूँ कुछ कुछ, जैसे ये पार्ट है जो जेईई में भी आता है साथियों और हमारे लेवल पे तो आता ही है। तो साथियों इस टाइप के क्वेश्चन को अगर आपके पास कोई पार्शियल सम है दिया हुआ है, सपोज इस टाइप से है कि आर इक्वल्स टू मान लिया जाए A N to R equals to some B N तक जाता है, है ना, लिमिट ऑपरेट कर दिया गया है, है ना, वन बाय एन और फंक्शन इस टाइप से हो, है ना, फंक्शन का साथ में बिहेवियर ऐसा हो, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि वन बाय एन को एक्स लिखें सॉरी वन बाय एन को क्या लिखें साथियों, डी एक्स, और आर बाय एन को एक्स लिख दें, है ना। समेशन को किसमें कन्वर्ट करेंगे, इंटीग्रेशन में, और यहाँ पे क्या करेंगे, लिमिट ऑपरेट करेंगे एन से डिवाइड करने के बाद। तो एन से डिवाइड करेंगे तो साथियों ए बचेगा, इसमें एन से उसमें भी डिवाइड करेंगे तो बी बचेगा। मतलब lower limit to upper limit में एन से डिवाइड करके लिमिट लगाना है। Summation must be converted into the, है ना, डेफिनेट इंटीग्रल। और साथियों आर बाय एन को हमको रखना है x, so that becomes f of x, and one by N को डी एक्स। तो साथियों ऐसा क्या है, फाइनाइट इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर देना है। चलिए क्वेश्चन कई बार आया है ऐसा क्वेश्चन, तो डेफिनेटली साथियों आप लोगों को बहुत ही हेल्प करेगा। देखिए एक पहला क्वेश्चन बोला था, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट था साथियों। साथियों शायद मेरे मन से 2016 या 17 का शायद ये, आप देख लीजिएगा कब का क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि summation going from r equals to one to n sine working over r square plus n square, ठीक है ना। अच्छा साथियों आपको पता है कि साइन थीटा ना लाई लेस है ना, साइन थीटा क्या होता है, जब हमारे पास थीटा टेंडिंग टू जीरो होता है तो है ना, ये इस तरह से अपना बिहेवियर रखता है कि limit theta tending to zero, तो साइन थीटा बाय थीटा हम लोग करते हैं तो वन होता है। मतलब जब थीटा काफ़ी ज़्यादा स्मॉल हो, थीटा काफ़ी ज़्यादा स्मॉल हो साथियों, स्मॉल हो, तो दोनों क्या होता है एक दूसरे के साथ इक्वलिटी, ऑलमोस्ट इक्वलिटी शो करता है, है ना। तो ये वाला चीज़, तो ये साथियों यहाँ पे लगाते हैं हम लोग। अदरवाइज आप दूसरा चीज़ भी लगा सकते हैं कि साइन का जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो वन होता है, है ना, आप उसके भी थ्रू जा सकते हैं, तो उसके भी थ्रू जा सकते हैं साथियों, तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। <coughs> तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं r equals to one to r equals to n, इसको ऐसा लिख सकते हैं आप लोग r square plus n square साथ, ठीक है ना। अब इसका जो फॉर्मेट है वो हमारा आ गया फॉर्मेट पे, तो हम लोग किसको कैसे वर्क करें। तो साथियों सबसे पहले तो इसमें क्या करें, एन स्क्वायर से डिवाइड कर दें, क्योंकि एन स्क्वायर इसका highest degree coefficient, sorry highest degree है साथियों। तो ऊपर में क्या बन जाएगा वन बाय एन, और साथियों ये देखिए क्या बनेगा one plus r by n का होल स्क्वायर, समेशन जो है r equals to one to r equals to n तक। मैंने क्या बोला साथियों, उसको जरूर आप लोग आत्मसात करने की भरपूर कोशिश कीजिएगा। Integration must be termed as a definite integral, और साथ में लोअर इंटीग्रेशन में भी एन से डिवाइड करना, तो वन है तो एन से डिवाइड करेंगे और लिमिट ऑपरेट करेंगे। अपर में भी एन से डिवाइड करना है और लिमिट ऑपरेट करना है जो गिवन रहेगा। अब वन बाय एन को मैंने बोला कि साथ ही उसको डी एक्स रखना है, इसको क्या रखना है डी एक्स, और आर बाय एन को एक्स, तो this becomes one plus x square, और इसके जगह पे साथियों डी एक्स।
तो अब कोई बड़ी बातें नहीं रहेगी आपके लिए, ये साथियों जीरो बन जाएगा, n by n becomes one. So this is just, तो ये देखिए कितना इजी से आपको डेफिनेट इंटीग्रल बन गया। और ये आपको बहुत ही फेम, फेमस चीज़ है टेन इनवर्स एक्स का integration. So tan inverse one minus tan inverse zero, तो ये हमारा पाई बाय फोर हो जाएगा, ये zero. So can I write pi by four. तो साथियों ये हमारा पाई बाय फोर आया आंसर, ठीक है। इजी है, कोई बड़ा डिफिकल्ट चीज़ नहीं है कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। ये वाला साथियों एक क्वेश्चन देखिएगा, ये मतलब इसी यही क्वेश्चन है इसी टाइप का। तो एक क्वेश्चन देखते हैं, limit n tending to infinity question क्या बोलता है, one upon one plus n cube plus four that is two square plus कितना है एट प्लस एन क्यूब। और साथियों ये कहाँ तक गया है, n square, sorry n square by n cube plus n square, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका तो आराम से करते हैं। So can I write limit n tending to infinity. साथियों ये चीज़ देखने के बाद आपको लग रहा होगा कि वन का वन है, ये क्या है, तो ये साथियों can I write one square, इसको लिख सकते हैं टू स्क्वायर। इससे आपको एन स्क्वायर का फॉर्मेट समझ में आ रहा है कि आगे क्या होने वाला है। यहाँ पे साथियों एट को हम लिख, लिख सकते हैं two cube, one can be written as one cube और ये एन क्यूब है, है ना। तो लास्ट टर्म ना आपको एक स्ट्रक्चर का जो सीक्वेंस है, मतलब वो किस उसका लॉगरिथमिक, लॉगरिथम क्या है, है ना, एल्गोरिदम बोलना चाहिए, सॉरी साथियों, तो वो आपको एक समझ में आ जाता है किस स्ट्रक्चर का फॉर्मेट बन रहा है। So can I write limit n tending to infinity. तो साथियों now we can write like this one. एक स्टेप में बढ़ा देता हूँ कि क्लैरिटी आपके अंदर आ जाए। तो साथियों आप लोग जम के मेहनत करें, टाइम बहुत कम बचा है, ऑलमोस्ट एक महीने का टाइम है, तो ज़्यादा करके रिवीजन पे फोकस किया जाएगा। और साथियों आपको अगर जो भी पूछना है कि साथ में सर इसका शॉर्ट वीडियोस बना दीजिए, जो भी आपकी डिमांड होगा और आपको लगेगा आपके लिए हेल्पफुल है वीडियो तो डेफिनेटली देखें, नहीं तो आप दूसरा चैनल भी जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे तो वहाँ पे स्विच कर लें, क्योंकि एंड मोमेंट है। और साथियों ये इसको हम लोग क्या, क्या फॉर्मेट लिख सकते हैं, तो ये R one two three dot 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 n square, so we can give r square, है ना। और आर कहाँ से कहाँ तक साथियों, वन से लेके एन तक।
और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या लिखा है, ये वन क्यूब है, ये टू क्यूब है, ये तो कांस्टेंट है, ये फिक्स हो गया है ना, constant. One cube plus two cube plus dot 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 n cube, मतलब नीचे में हम लोग आर क्यूब लिखेंगे, वन से लेके एन क्यूब तक जाएगा, वन से लेके एन क्यूब के लिए, तो ये आर इसके लिए भी वर्क करेगा और इसके लिए भी वर्क करेगा, और एन स्क्वायर साथियों फिक्स है, तो इसको ऐसे लिख दीजिए। और साथियों तो मैंने डायरेक्ट क्यों लिख दिया इसको, चलिए कोई नहीं। Can I write like this one, r equals to one to r equals to n. साथियों इसको हम लोग करना क्या चाहते हैं तो इसको जरूर याद रखिएगा, आपको हमेशा वन बाय एन ना साथ में लाना होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को बिल्कुल भी भूलना नहीं है। तो क्या करें कि इसका फॉर्मेट ऐसा बन जाए, लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, क्योंकि ऊपर में आर स्क्वायर है, नीचे में आर क्यूब है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता है ना, ऐसा तो हो नहीं सकता। So there is something missing, क्योंकि हम लोग एन स्क्वायर से डिवाइड भी कर देंगे तो आर बाई एन का होल स्क्वायर बन जाएगा और ये नहीं बना पाएगा। मेरे मन से साथियों यहाँ पे कुछ ना प्रॉब्लम है, ये इसका स्ट्रक्चर डिफरेंट होने के कारण, क्योंकि ये आर बाई एन का मान लिया जाए ये इसका डिग्री टू है, इसका डिग्री टू है तो ये आर बाई एन का होल स्क्वायर बन सकता है, लेकिन उसी एन से हमको इसको भी डिवाइड करना है, तो ये r into r by n का होल स्क्वायर बनेगा, ठीक, प्लस वन, लेकिन आर तो रह ही जाएगा, तो आप आर को तो हटा तो नहीं सकते हैं ना। So this is really a problem one. I think साथियों इसको एक बार देखने की ज़रूरत है और मुझे लगता है इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रहा है। तो साथियों इसको हम लोग लास्ट टर्म में करेंगे या ये सीक्वेंस के क्राइटेरिया पे जा रहा है, थोड़ा सा मेरे को चेक करने दीजिए, क्योंकि अगर सीक्वेंस के क्राइटेरिया पे जाएगा तो हमको ए एन मिल जाएगा, इसका एनथ टर्म जो रिप्रेजेंट कर रहा है ये एन स्क्वायर आ जाएगा, और लीडिंग डिग्री लीडिंग है डिग्री ये है, तो ऐसा करेंगे so it becomes one by n one plus one by n, तो लिमिट ऑपरेट करेंगे zero plus one plus zero तो वन आएगा। तो कभी कभी क्वेश्चन ऐसा भी होता है जो दिखता तो ऐसा है बट है नहीं, है ना, इसको हम लोग कभी कन्वर्ट ऐसा नहीं कर पाएंगे साथियों, ठीक है। तो साथियों इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा और भी मेरी कोशिश रहेगी कि एक बार मैं इसके, इसका, इसके साथ गो थ्रू करूं और चेक करूं कि इज देयर एनी प्रॉब्लम, अगर होगा तो मैं बहुत जल्दी साथियों आपके सामने आऊंगा लेके। साथियों अब हम लोग जो एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस, यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस वो लोग हम लोग लर्न करते हैं। One of the very very important topics in the entire real analysis. ठीक, तो यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस को साथियों थोड़ा सा आप लोग समझते जाए, बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। समझते हैं एक्चुअली ये क्या है कि ये sequence and series of the function है, रियल नंबर का नहीं साथियों, है ना। ये फंक्शन का ये क्या है हमारे पास सीक्वेंस एंड सीरीज फॉर्म करता है। ठीक है, तो कुछ बातें आप समझ लें, बेसिक्स बातें, कि जैसे हमारे पास सीक्वेंस का फॉर्मेट क्या रहता है, इसमें ये जो एक्स है ना ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो कोई भी सीक्वेंस का साथ में आपका फॉर्मेट वन टू थ्री आप करते जाइएगा, जैसे आप लोग करते थे रियल सीक्वेंस में ऐसा ही चलेगा। तो बहुत सारा चीज़ तो सिमिलर ही रहेगा। ठीक है, तो कोई भी सीक्वेंस का ऐसा फॉर्मेट रहेगा तो क्या बोलेंगे साथियों कि जितना हमारे पास F one F two F three जितना भी हमारा जो फंक्शन बन रहेगा बनेगा उसका एक कॉमन डोमेन होना चाहिए, है ना, कि सबके लिए अलग अलग डोमेन ना हो, अलग अलग फंक्शन। फंक्शन तो वही रहेगा, सीक्वेंस का एक क्राइटेरिया रहेगा, है ना। इस टाइप का साथियों ऐसा बनेगा। लाइक अगर आप लोग एक्स बाय एन का एक सीक्वेंस देखना देखना चाहते हैं तो एक्स इक्वल्स टू है ना एन का value one two three dot dot करके आप लोग ऐसा साथियों बनाते चले जाएँगे, ऐसे ये बनता चला जाएगा। ठीक है, चाहे डोमेन जो भी दो, जीरो टू फाइव दे दे, रियल पे दे दे, जो देना हो देते रहे। मान लिया साथियों ये ऐसा है तो कुछ सोचना ही नहीं है, ये तो रियल सीक्वेंस हो गया है ना, एक्स से तो फ्री हो गया, तो इसके बारे में तो सोचना ही नहीं। ठीक है, इस टाइप का हमारा कोई भी साथियों आपको एक सीक्वेंस दिया रहेगा। अब दो टर्म यहाँ पे समझना जरूरी है कि POINTWISE CONVERGENT क्या होता है साथियों और यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट क्या होता है। तो <clears throat> कहता है साथियों अगर कोई भी हमारे पास सीक्वेंस ऑफ द फंक्शन है उसको हम लोग POINTWISE CONVERGENT तब बोलेंगे कि इससे जो हमारा सीक्वेंस ऑफ रियल नंबर बनेगा साथियों, लाइक एफ एन एक्स के जगह पे ए रखेंगे तो वो क्या होगा, ए का ए जो है वो मेंबर होगा अपने डोमेन के लिए, और उसके लिए साथियों कि एफ एन ए जो हमारा सीक्वेंस बनेगा वो कन्वर्जेंट हो जाना चाहिए। मैं क्या बोल रहा हूँ साथियों कि एक आपके पास मान लिया जाए एक डोमेन है, फंक्शन है तो कहीं ना कहीं से तो जाएगा, रियल टू रियल है, है ना, रियल टू नेचुरल नंबर। चलिए इसको इतना डेप्थ में नहीं लेके जाते हैं, सिंपल सी बातें समझते हैं कि जैसे एफ एन एक्स हमने ये सीक्वेंस लिया, सीक्वेंस ऑफ फंक्शन, तो ये अपने इसका कुछ ना कुछ डोमेन है। तो हम ये क्या करेंगे, हम लोग बेसिकली ये देखना चाहते हैं एक्स के जगह डोमेन के एलिमेंट, प्रत्येक एलिमेंट पुट करके देखेंगे कि साथ ही ये फाइनाइट होता है कि नहीं। सिंपल सी बात है, आप समझें कि limit n tending to infinity function at each and every value of this domain space must be finite. Finite का मतलब है यहाँ पे साथियों कन्वर्जेंट। ठीक है, तो for all a belongs to the domain space this, है ना। अगर ऐसा होगा तो हम लोग बोलेंगे कि साथियों जो हमारा सीक्वेंस है सीक्वेंस ऑफ फंक्शन है, ये हमारा कहलाएगा POINTWISE CONVERGENT। क्या कहलाएगा? POINTWISE CONVERGENT। क्या समझ में आया साथियों कि डोमेन के, डोमेन के प्रत्येक एलिमेंट के लिए ये जो हमारा सीक्वेंस है ये क्या हो जाएगा? Convergent for all a belongs to D. अगर ऐसा होता है तो मतलब x is just replaced by the member of, uh, each member of the domain. तो अगर ऐसा होगा तो बोलेंगे POINTWISE CONVERGENT होगा, अदरवाइज नहीं होगा। चलिए साथियों, इसको एक फॉर्मेट दे दिया जाता है, इसको आप समझ लें जो इंपॉर्टेंट रहेगा कि limit, uh, n tending to infinity f n x function के टर्म में साथियों बोल दिया गया कि चलो इसका कुछ ना कुछ लिमिटिंग टर्म्स एग्जिस्ट करेगा, तो इसको हमने ऐसा लिख दिया। जैसे आप लोग लिमिट में लिखते हैं, सीक्वेंस में क्या लिखते हैं साथियों हम लोग, limit n tending to infinity, वहां पे ए एन लिख देते थे, वहां पे लिमिट उसका एल लिखते थे, है ना, इस टाइप का, इस टाइप से हम लोग लिखते थे। तो इस टाइप से ये भी ऐसा लिखा जाएगा, है ना। <coughs> ऐसा क्यों लिखा जा रहा है? क्योंकि एक सीक्वेंस के अंदर साथियों अलग-अलग बिहेवियर रख सकता है फंक्शंस, इसलिए ऐसा लिखा जाता है। तो साथियों अगर ये जो चीज है ये इसके लिए लिमिट का काम करेगा एग्जिस्ट, ठीक है ना, for all x belongs to the domain. अगर ऐसा करेगा तो साथियों ये हमारा जो सीक्वेंस है तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न करना है कि ये हमारा जो साथियों सीक्वेंस होगा ये क्या कहलाएगा, कॉल्ड POINTWISE CONVERGENT। कहाँ पे? अपने डोमेन के अंदर, ठीक। तो जिस तरह से हमारा सीक्वेंस ऑफ रियल है ना, रियल सीक्वेंस साथियों काम करता था, एज इट इज ऐसा ही कर रहा है, तो ये ज़्यादा बड़ी बातें नहीं है। अच्छा साथियों, इसी चीज़ को अगर आप लोग, अगर आप लोग जैसे हम लोग रियल सीक्वेंस में इन्फिनिटी और लैम्डा के टर्म में काम करते हैं तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। इसके लिए एक चीज़ लिख लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। मैं तो कोशिश कर रहा था कि रिजल्ट बेस्ड करवाऊं, फिर मुझे लगा थोड़ा चीज़ क्लियर कर देना चाहिए। Uh, is said to be POINTWISE CONVERGENT साथियों, है ना। और POINTWISE CONVERGENT करेगा तो कहाँ करेगा, तो अभी हम लोग लिखा limit n tending to infinity f n x equals to f x, तो यहाँ पे करेगा, है ना। So this is said to be POINTWISE CONVERGENT to f of x if for all, पहले तो फॉर गिवन के लिए कर लें क्योंकि एप्सिलॉन तो हमेशा ही मेंशन रहेगा, for given epsilon greater than zero, ठीक है, and x must be the member of the domain space, है ना। देयर एग्जिस्ट एन या एम या पी जो भी लिखना है, m must be the member of set of real number such that we can write f, f n x. बिल्कुल वैसा ही है सीक्वेंस के टर्म में जैसे आप लोग लिखते थे कि सर ए एन जो सीक्वेंस होगा minus L, इस टाइप से आप लोग जो काम करते थे for all n greater equal to m, तो ये चूज करना पड़ता था। तो बिल्कुल ऐसा ही है। तो साथ में ये रियल सीक्वेंस में काम करते थे, ये हम लोग फंक्शन में काम करते हैं, और क्या for all n greater equal to m. तो ये हमारा है pointwise convergent का डेफिनेशन है। क्या लिखा हुआ है ये आराम से समझते हैं कि एफ एन एक्स साथ में जो सीक्वेंस ऑफ द फंक्शन है is said to be pointwise convergent, कहाँ पे, to F of x if, ये कुछ ये तो मतलब कह सकते हैं जहाँ पे भी आपका सब्जेक्टिव होगा उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। For given epsilon greater than zero and moreover, यहाँ पे साथियों इप्साइलन भी गिवन रहेगा और डोमेन का मेंबर भी आपके पास रहेगा, है ना। इस दोनों के कॉरेस्पॉन्ड हमको क्या मिलना चाहिए, एम कहाँ का मेंबर होगा, एन का, such that f n x minus f of x का जो मॉड लेंगे absolute value strictly less than infinity, sorry epsilon होगा। और साथ में ये जो चीज़ है ये वाला चीज़, इससे हम कंपेयर करेंगे कि n is greater equal to m, मतलब इसके जो वैल्यू होंगे हमेशा इसके इक्वल होगा या इसके, है ना, इसके इक्वल होगा या साथियों इससे हमेशा ही बड़ा होगा। तो ये हमारा किसका है, pointwise convergent का, pointwise convergent साथियों। और ये रियल सीक्वेंस में हम लोग लर्न करते हैं, है ना, जिसको आप लोग एक क्या बोलते हैं, इप्सिलोन, इप्साइलन, है ना, लिमिट इप्साइलन के टर्म है जैसे हम लोग लर्न करते हैं। चलिए साथियों, इतना डेप्थ में मैं ऑलरेडी इसको एक शॉर्ट वीडियोस में भी बता रखा हूँ, शायद मैंने इसी पे करवा रखा हो। हाँ साथियों, इसको देखना है तो एक बार थोड़ा सा देख लीजिए, शायद ब्रीफ आइडिया हो जाएगा। ये मैंने साथियों आपको शॉर्ट्स में बताया था uniformly convergent सीरीज में कि pointwise convergent क्या होता है, limit n tending to infinity f n x exist for all x belongs to A. A क्या है, डोमेन का प्रत्येक मेंबर, है ना। Then f n x is said to be uniform, sorry pointwise convergent साथियों, है ना। उसको अगर pointwise convergent होता है तो हम लोग इसको ऐसे लिखते थे, है ना। अच्छा साथियों, uniformly convergent के लिए दो बातें जरूर याद रखिएगा। पहला तो ये, इससे तो है ना, ये पीसी तो होना ही चाहिए, pointwise convergent होगा। मोर ओवर ये दो टर्म याद रखें, पहला ये, और साथियों सुप्रीमम, ए क्या है, ए है हमारा साथियों डोमेन। डोमेन क्या, जहाँ पे सुप्रीमम एग्जिस्ट करता होगा तो वहां पे जब एब्सोल्यूट वैल्यू इसका लेंगे f n x minus f of x must tending to zero, अगर ऐसा करेगा if and only if this function must becomes a uniformly convergent, otherwise never ever be possible, ठीक है। You must must hundred percent be aware of this formula, if and only if criteria लगा हुआ है। So every uniform convergent series, uh, sequence is pointwise convergent always ही होता है, but converse need not to be true. Every pointwise convergent need not to be uniform convergent always. और साथ ही अगर पॉइंट आप लोग csir_net का ट्रेंड देखेंगे तो यहीं से क्वेश्चन आता है, यहीं से क्वेश्चन आएगा, आपको पूछेगा कौन सा यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है, कौन सा यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट नहीं है, कौन सा पॉइंट वाइज है, कौन सा pointwise convergent नहीं है साथियों, ठीक है। तो बेसिक बातें ये मैंने आपको समझाया, मुझे उम्मीद है ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। और और साथ ही इसमें ये वही वाली बात है, एप्सिलॉन के टर्म में भी अगर आप उसमें भी जाना चाहेंगे यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट में भी, तो यहाँ पे भी आप लोग ऑपरेट कर सकते हैं। वही वाली सेम टू सेम बातें यहाँ पे अभी आप लोग लिख दें, for all n greater equals to m, और साथियों एक्स कहाँ का मेंबर होगा, डोमेन का मेंबर, ये uniformly convergent के लिए है, है ना। वही for any given epsilon greater than zero there exist m, है ना, हमेशा ही लिखते हैं for all m, for given epsilon greater than zero, ठीक है, there exist m belongs to natural number such that, है ना, ये वाला कंडीशंस आप हमेशा इंप्लाई करते हैं। तो साथ ही थोड़ा रफली बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मुझे उम्मीद है बहुत अच्छे से आप लोगों को आता होगा। साथियों इस सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि आपको कुछ बातें एक रफली एक ब्रीफ आइडिया मिल जाए कि हम लोगों का जो वर्किंग प्रिंसिपल रहेगा वो कैसा रहेगा। साथियों दो बातें ज़रूर याद रखिएगा, अभी जो हम लोग क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे क्या-क्या बातें याद रखनी है। पहली बात कि जैसे हम लोग पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट हम लोग चेक करेंगे साथियों, ठीक है ना, पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट, ठीक है ना। तो पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट अगर है तो साथियों उसके पास यूसी हो भी सकता है यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट, और यूसी नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट गारंटी नहीं देता है कि अगर पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट हो जाएगा तो यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट भी होगा और नहीं भी होगा। So there is no surety, ये श्योरिटी नहीं देता है, ठीक है। पहली बात ये याद रखिएगा। लेकिन अगर कोई पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट ही नहीं होता है, कोई हमारा सीक्वेंस ऑफ फंक्शन साथियों पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट नहीं होता, इसका मतलब है फेल, ठीक है। तो इसको हमेशा याद रखा जाए कि वो यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये दो बातें आपको बहुत ही, if any sequence of the function is pointwise convergent then you can't say anything with the surety the function sequence of the function should be convergent और डाइवर्जेंट, आप नहीं कह सकते। लेकिन साथियों अगर कोई फंक्शन ही यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट ही नहीं होता है तो हम उसको बोलेंगे कि वो कभी भी, सॉरी, पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट ही नहीं होता है साथियों, तो वो यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट नहीं होगा। ये साथियों 500% गारंटी है। ये साथियों बिल्कुल ऐसा ही हो गया जैसे हम लोग sequence of the, sorry, series of the real है ना, रियल सीक्वेंस में जो सीरीज पढ़ते हैं उसमें हम लोग इस टाइप का पढ़ते हैं ना, सीक्वेंस ए एन टाइप का, कि अगर साथियों अगर हमारे पास ए एन अगर लिमिट का वैल्यू ए एन का साथियों सीक्वेंस का अगर जीरो को टेंड ही नहीं करता है तो ये जो सीरीज है वो कभी भी कन्वर्जेंट नहीं होगा। तो ये बिल्कुल ऐसे ही बात है, पॉइंट पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट ही नहीं होगा तो यूसी नहीं हो सकता। लेकिन साथियों इसको जरूर याद रखिएगा, every uniform convergent is hundred percent point wise convergent, ठीक है। तो ये तीन बातें जरूर याद रखिएगा। और कैसे हम लोग निकालते हैं पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट और यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट कैसे चेक करते हैं, ये मैंने आपको बताया है। और क्वेश्चन के थ्रू साथियों मेरी कोशिश है कि आपको एक एक बातें समझ में आए।
साथियों ये हमारा क्या है, आपको दिख रहा है कि x to the power n, और एन कहाँ का मेंबर होता है, तो ये जरूर याद रखें, एन हमारा सेट ऑफ नेचुरल का मेंबर है, एन है ना, x equals to one two three dot dot dot, ये हम लोग लेके चलते जाएंगे। तो ये डोमेन क्या है, तो डोमेन का साथियों एक्स आएगा, है ना, एक्स जो आएगा हमारा वो डोमेन का मेंबर रहेगा। <coughs> तो आपको बहुत सारा चीज दिख रहा होगा, सर एन का वैल्यू बढ़ते जा रहा है, डोमेन का मेंबर आप फिक्स कर दीजिए, है ना। डोमेन में आप अगर, है ना, एक्स का वैल्यू वन ले लेंगे तो क्या मिलेगा साथियों, एक्स पे पावर सो वन मिलेगा, one, one square, one cube, one three, इस टाइप से आपको मिलते चले जाएगा, आपको जो दिख रहा होगा। टू लेंगे तो टू मिलेगा, two square dot dot dot. तो साथ ही मैं एक थोड़ा सा ना एक को आपको एक रफ, एक बहुत अच्छा आइडिया देना चाहता हूँ कि बेसिकली हम लोग क्या काम करते हैं। जैसे x to the power n ले लिया हमने और डोमेन साथियों हमने ले लिया, जो भी लेने का मन है जीरो टू इन्फिनिटी ले लिया, और चेक करना है कि this is pointwise convergent, uniform convergent. तो हमें एक जो बेसिक जो अच्छा समझ होना चाहिए वो बोलता है साथियों जीरो टू इन्फिनिटी के मेंबर में देखिए एन तो नेचुरल नंबर है, n is the member of natural number, और एक्स किसका मेंबर होगा, जीरो टू इन्फिनिटी का। तो ये जो सीक्वेंस है एक्चुअली आप बोलना चाहिए कलेक्शन ऑफ द सीक्वेंस। और यहाँ से देखिए कि अगर आपने एक्स को फिक्स कर दिया, इसका मेंबर जीरो ले लिया, एन तो नेचुरल का, तो यहाँ से क्या क्या आपका सीक्वेंस क्या बनेगा, x to the power n का फॉर्मेट क्या रहेगा, तो जीरो पे पावर वन कीजिएगा, जीरो पे पावर टू, जीरो पे पावर थ्री, ऐसा ही चलता जाएगा। तो आपको क्या मिला बेसिकली, जीरो सीक्वेंस, समझे। फिर अगर आप लोग ये देखना, देखना चाहते सर एक्स का वैल्यू है ना जीरो टू इन्फिनिटी में वन रख लीजिए, तो वन लिख, वन लिख दीजिए। तो इसमें अगर वन रखेंगे तो साथ ही इसका क्या फॉर्मेट बनेगा, वन पे पावर वन, वन पे पावर टू, वन पे power three, dot dot dot, इस तरह से चलता जाएगा, one to the power n इस टाइप से। तो one into one into dot dot, ये आपको दिख रहा है, ये क्या है साथियों, कांस्टेंट सीक्वेंस वन बन गया। थर्ड, इस तरह से अगर आपका मन है कि सर एक्स का वैल्यू हाफ रख दीजिए, ठीक है ना, तो हाफ रखेंगे साथियों तो क्या बनेगा, हाफ, फिर n equals to two three रखेंगे तो इस तरह से डॉट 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 ये आपका बनता चला जा रहा है, ठीक है। तो इस, इस टाइप से आपको दिख रहा है कि इसका लिमिटिंग वैल्यू क्या होगा, इसका लिमिटिंग वैल्यू क्या मिल रहा है। तो इस तरह से साथियों आपको ना, है ना, ये बात क्या याद रखने वाली है, डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे, ये जो डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे, ये देखिए ये क्या है, फाइनाइट वैल्यू, तो ये कन्वर्जेंट हो गया। ये भी साथियों फाइनाइट वैल्यू कन्वर्जेंट। आप साथियों limit n tending to infinity पे जा रहे हैं तो आपका जो फॉर्मेट है वो ये दिखेगा, है ना, क्योंकि फिक्स नहीं है, तो ये साथियों टेंडिंग टू जीरो, सो ये हमारा फाइनल है ना। तो इससे ये बातें पता लगा कि डोमेन के साथियों, डोमेन जो हमारा ये डोमेन है, डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे, so for all x belongs to the domain space this, आपको क्या मिला, ये जो आपका साथियों सीक्वेंस ऑफ द फंक्शन है x to the power n, ये क्या है साथियों, कन्वर्जेंट कर रहा है, है ना।
मतलब क्या हुआ, pointwise convergent. Pointwise convergent का क्या मतलब है, x इक्वल्स टू जीरो एक जो पॉइंट है उस पर भी कन्वर्ज किया, x इक्वल्स टू वन पॉइंट है उस पर भी कन्वर्ज किया, x इक्वल्स टू हाफ जो पॉइंट है उस पर भी कन्वर्ज किया। मतलब डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे साथियों ये कन्वर्ज किया है ना, तो इसलिए इसको बोला जाता है pointwise convergent. मतलब हर एक पॉइंट पे क्या होगा, कन्वर्जेंट, है ना, प्रत्येक पॉइंट पे साथियों ये कन्वर्जेंट हो रहा है, इसलिए इसका नाम है pointwise convergent, ठीक है ना, कि है ना डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे ये कन्वर्जेंट हो जाना चाहिए, है ना, मतलब इसका लिमिट एग्जिस्ट करना चाहिए प्रत्येक पॉइंट पे, ठीक है। तो ये बातें साथियों आपको जरूर याद रखना चाहिए और बेसिक बातें जरूर आपको। तो ये साथियों मैंने एक आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया कि हमारा जो बिहेवियर रहेगा वो कैसा रहने वाला है। तो साथियों एक्चुअली क्या होता है कि टाइम जैसा रहता है ना उसके हिसाब से मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ कि शॉर्ट में बनाऊँ या लॉन्ग में वीडियो बनाऊँ। एक्चुअली जब हम लोग बोर्ड पे कर रहे थे तो मेरी कोशिश रहती थी फुल डिटेल्स में चला बताऊँ। साथियों अभी मैं थोड़ा बाहर हूँ तो इतना मैं नहीं कर पा रहा हूँ। चलिए साथियों इसमें ये मैं बताता हूँ। तो जिस तरह से अभी मैंने देखा कि x to the power n zero to infinity में अभी आपने देखा इसके प्रत्येक पॉइंट पे साथियों लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है इस सीक्वेंस का, तो इसका अर्थ है ये pointwise convergent हो गया, हुआ कि नहीं हो गया। अब प्रॉब्लम क्या है साथियों, इसके साथ देखिए कि यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट होगा कि नहीं, यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट होगा कि नहीं, तो साथियों ये हमको समझना है। लेकिन मैंने साथियों यहाँ पे एक गलत काम कर दिया। देखिए क्या गलत काम मेरे से हो गया। मैं थोड़ा सा इसको, ये पॉइंट वाइज ही कन्वर्जेंट नहीं होगा, मैंने गलत किया है। आ, मेरे दिमाग में ये चल रहा था ये वाला चीज़ है, ठीक है, और जबकि डोमेन है मेरा जीरो टू इन्फिनिटी। साथियों अभी जो मैंने ऊपर वाला बताया जो जितना भी सारा चीज़ वो इसके लिए है, ठीक है ना, इसके लिए मैंने बताया कि तभी ये मैं ले पा रहा था, जीरो लिया, हाफ लिया, one by three dot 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 इस टाइप का करके, ठीक है ना। जब आप जीरो लेंगे तो zero to the power n becomes zero, half लेंगे तो साथियों one by two to the power n equals to one by two to the power n tending to zero, तो ये भी कन्वर्जेंट, ये भी वन बाई थ्री लेना है इसके बीच में, तो one by three to the power n that is all convergent to zero, है ना। तो ये कन्वर्ज कर रहा है साथियों, तो इसके लिए मैंने लिया है, ठीक है। सॉरी कि मैंने यहाँ पर डोमेन, इसके लिए तो साथियों ये कन्वर्जेंट है, यानी pointwise convergent है साथियों। दूसरा देखिए कि x to the power n, साथियों इसको उसको तो छोड़ दीजिए, मैं जीरो टू दो ही ले लेता हूँ, जीरो टू टू ही ले लेता हूँ, यहीं पे मैं समझा देता हूँ, तो बड़ा चीज़ हो गया जीरो टू इन्फिनिटी लेना, इसी पे समझते हैं साथियों। जब जीरो लेंगे आप, जीरो लेंगे तो zero to the power n, तो that becomes zero to zero to zero to dot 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 zero, है ना, टेंडिंग टू जीरो, तो फाइनाइट है तो कन्वर्जेंट हो गया। और इसके बीच में वन भी आएगा, So one to the power n करेंगे तो ये क्या बनेगा, one into one into dot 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 one, तो ये वन है, कन्वर्जेंट हो गया यहाँ पे भी। साथ ही यहाँ से देखिए टू पे जब भी आप टू पे आएंगे तो प्रॉब्लम हो जाना है आपको। क्या है, टू पे आएंगे साथियों तो आपका two into two a square into two cube dot dot dot. अच्छा आप बोलेंगे चलो टू तो मैंने ले ली, ले ही लिया है, two to the power n, और साथ ही एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी होगा तो ये अनबाउंडेड हो जाएगा। क्या होगा, अनबाउंडेड। ये कहाँ पे जाके स्टॉप होगा आपको पता नहीं है, तो अनबाउंडेड हो गया। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि साथियों इसका लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता है। तो साथियों जब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा तो हम लोग बोलेंगे POINTWISE CONVERGENT नहीं होगा। सॉरी मैं थोड़ा सा मेरे से लिखा गया था उसमें जीरो टू इन्फिनिटी, मैं बेसिकली ये लेना चाहता था पहले वाले ये वाला चीज़, ये साथियों इसके टर्म में मैंने वो करवाया है, सॉरी उसके लिए। तो देखिए साथियों जब यही नहीं हुआ ये POINTWISE CONVERGENT तो इसकी क्या औकात है कि x to the power n, उसका तो छोड़ दीजिए, वन से थोड़ा ही बड़ा लेके आप देखें ना थ्री बाई टू पे, तो यहीं पे इसको प्रॉब्लम हो जाएगा। Zero to the power n साथियों, zero to the power n कीजिएगा तो जीरो आएगा, चलिए पास हो गया, और वन लेंगे तो वन पे भी पास होगा। लेकिन साथियों यहाँ से देखिए थ्री बाई टू, सपोज आपने थ्री बाई टू ले लिया है ना, थ्री बाई टू तो वन पॉइंट फाइव तो और भी बड़ा है, तो आपका मन है तो वन पॉइंट वन ही लेके चेक कर सकते हैं, वन पॉइंट वन ही लेंगे साथियों, ग्यारह बटे दस हुआ, इस पे पावर एन करेंगे तो eleven to the power n है ना, डोमिनेट करेगा ten to the power n को इन्फिनिटी की तरफ टेंड करने में, है ना। तो ये साथियों the rate of tending to infinity of eleven to the power n always dominates to the rate of converging, sorry, tending to infinity. तो ये साथियों ये पहले पहुंच जाएगा इन्फिनिटी पे, तो साथियों ये क्या हो गया, limit does not exist, limit does not exist. जब लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करा तो POINTWISE CONVERGENT क्या होगा। तो यही साथियों मैं बोलना चाहता हूँ कि x to the power n जब यहीं पे फेल हो रहा है तो इन्फिनिटी तो दूर की बात हो गई है ना, इसमें तो one two three dot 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 आएगा, तो इस पर तो हमेशा ही POINTWISE CONVERGENT फेल होगा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है ये बातें आपको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। तो साथियों ये भी फेल होगा, मुझे ये लेना चाहिए था ये वाला चीज़ जीरो टू वन के केस में मैं सोच रहा था जीरो टू वन साथियों, तो जीरो टू इन्फिनिटी होगा तो कभी भी है ना, जब POINTWISE CONVERGENT ही नहीं हुआ तो ये कहाँ से होगा। जीरो टू थ्री अभी आपने देखा कि साथियों वन पॉइंट टू वन पे ही फेल हो रहा है, जब ये POINTWISE CONVERGENT हुआ जीरो पॉइंट फाइव, प्रॉब्लम तो वन के बाद से इसको स्टार्ट हो रहा है तो फेल है। देखिए वन से जो ही एक्सीड करा फेल, ठीक है। जीरो टू वन, तो जीरो टू वन साथियों अभी आपने जस्ट देखा, आ, <coughs> साथियों POINTWISE CONVERGENT और देखिए POINTWISE CONVERGENT तो साथियों मैंने आपको बताया अभी कि ये POINTWISE CONVERGENT तो है जीरो टू वन पे, चलिए मैं एक चीज़ और समझाने की कोशिश करता हूँ कि yes it is pointwise convergent at कहाँ पे साथियों, जीरो टू वन पे। इसको थोड़ा सा समझिएगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा चीज़ है। मैं सोचता था दो वीडियो बनाऊं अलग अलग करके, लेकिन नहीं कर पाया। जीरो टू वन साथियों दोनों साइड में क्लोज इंटरवल है। हमारा सीक्वेंस ऑफ जो सीक्वेंस ऑफ द जो फंक्शन है वो x to the power n है। अब आराम से देखते जाना है साथियों। Zero is the member of this domain, so we must take है ना point x equal to zero हम ले सकते हैं। तो साथियों जब इस पे लेंगे तो ये हमारा ये फंक्शन बनेगा, सॉरी सीक्वेंस बनेगा, तो ये हमारा इसका लिमिटिंग वैल्यू आ गया। लिमिट एग्जिस्ट करता है। एक्स इक्वल्स टू हाफ लेंगे, कोई भी ले, इसके बीच का लीजिएगा तो आपको पता ही क्या होने वाला है। Half to the power n करेंगे दैट टेंडिंग टू जीरो, तो लिमिट एग्जिस्ट करा इसलिए दैट्स वाई पास है, है ना। पॉइंट वाइज हर एक पॉइंट पे साथियों लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है। One by three, one by four जो भी लेना है, इसे बड़ा छोटा जो भी ले ले वन तक। एक्स इक्वल्स टू वन भी लेते हैं because one is the member of this, तो one to the power n है ना, वन पे पावर वन कुछ भी लेंगे तो ये हमारा फाइनाइट है, तो ये भी कन्वर्जेंट हुआ। मतलब हर एक पॉइंट पे इस पे भी लिमिट एग्जिस्ट करा, इस पे भी लिमिट एग्जिस्ट करा, इस पे भी लिमिट एग्जिस्ट करा, ठीक है ना। तो प्रत्येक पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, दैट्स वाई ये क्या हुआ साथियों, pointwise convergent, so there is no problem. Now एक चीज तो हो गया। Now come to the second one, talk about the UC, uniform convergent. Function वही है, x to the power n है साथियों, डोमेन हमारा जीरो टू वन है, बोथ साइड क्लोज इंटरवल। चलिए अब हम लोग जो चेक करना चाहते हैं यूसी के लिए क्या चेक करना चाहते हैं बेसिकली, इसको आप देखिए कि आपके पास लिमिट क्या मिला, limit n tending to infinity f n x क्या मिला, क्या जो एफ ऑफ एक्स ये जो मिला है ये एग्जैक्टली वन मिला या अलग बिहेवियर रख रहा है, ये जो है ये यूनिक है या यूनिक से ज्यादा है साथियों। तो ये आप अभी आप देखें साथियों, यहाँ से देखिए कि यहाँ से आप अगर यहाँ तक बातें करेंगे ना, ये एक्स इक्वल्स टू वन है तो जीरो से लेके वन ऐसे कर दीजिए यहाँ तक, ये पूरा साथियों यहाँ तक आपको जीरो ही मिला है और एक्स इक्वल्स टू वन पे आपको वन मिला है। So can I write zero at x equals to zero on open interval this, ठीक है, जीरो इंक्लूड है साथियों और वन एक्सक्लूड है। यहाँ तक आपका लिमिटिंग वैल्यू लिमिट है, ये क्या है साथियों लिमिट, लिमिटिंग वैल्यू क्या मिला आपको, जीरो मिला यहाँ तक, और एक्स इक्वल्स टू वन पे आपको डिस्टिंक्ट लिमिट मिल रहा है, इससे अलग लिमिट मिल रहा है। तो आप ये मत बोल देना सर लिमिट तो अलग मिल रहा है अब क्या करें, तो लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, है ना, क्योंकि हम लोग, लेकिन साथियों रियल सीक्वेंस में हम लोग अलग चीज पढ़ते हैं, लेफ्ट लिमिट राइट लिमिट पढ़ते हैं, यहाँ पे अलग क्राइटेरिया है, ठीक है ना। इसलिए ये बोला जाता है प्रत्येक पॉइंट पे आपको चेक करना, एक एक पॉइंट पे, डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे देखिए लिमिट एग्जिस्ट करता है कि नहीं। हर एक पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट करेगा तो बोलेंगे कि फंक्शन pointwise convergent होगा, ठीक है ना। तो हर एक पॉइंट पे एग्जिस्ट करा, डोमेन के प्रत्येक पॉइंट पे साथियों इसका लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, that's why this is pointwise convergent. अब साथियों यहाँ पे चेक कीजिए कि एक्स इक्वल्स टू वन पे, एक्स इक्वल्स टू वन पे क्या हमारे पास वन आया है और डोमेन आपका ये है।
ठीक है ना। अब साथियों यहाँ से आपको दो बातें सीखना चाहिए जो बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए कि एक चीज जो साथियों शायद अभी मैंने बताया, लेकिन साथियों आपको प्रीवियस लेक्चर को जरूर देखिएगा, अब मेरी कोशिश रहेगी आगे मैं जो लेके आऊं। ये डोमेन है साथियों F N X minus F of X, आराम से देखना है और यहाँ पे समझना है कि आखिर हो क्या रहा है। साथियों यहाँ से समझने की कोशिश कीजिएगा कि लिमिट एफ एन एक्स, अगर आप लोग लिमिट एफ एन एक्स की बातें करेंगे तो साथियों लिमिट एफ एन एक्स जो है वो एफ ऑफ एक्स है, ठीक है ना, और इसके दो वैल्यूज आ रहे हैं जीरो टू वन, ठीक है। और यहाँ से थोड़ा सा आप लोग ये भी चीज देखते जाए साथियों, ये वाला चीज जो मैंने लिखा है limit F N X F of X, तो ये सारा टर्म आया। सुप्रीमा लेना चाहते हैं हम लोग डोमेन के, डोमेन है उसके किस पॉइंट पे साथियों सुप्रीमा एग्जिस्ट करता है, आपको उसको पकड़ लेना है, ठीक है। तो साथियों इस फंक्शन सीक्वेंस का जो ये जो फंक्शन सीक्वेंस ऑफ फंक्शन है एक्स इक्वल्स टू वन पे सुप्रीमा एग्जिस्ट करा, करा कि नहीं भाई, जीरो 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 है, वन है, तो सुप्रीमम तो वन ही मिला है ना, कहाँ पे एक्स इक्वल्स टू वन पे मिला। तो साथियों यहाँ से आप बेसिक बातें समझें यहाँ पे कि साथियों इसको मान लीजिए इसको आप ऐसे कर देते हैं, इसको आपने यहाँ लिया तो आपके पास जो सुप्रीमा मिला वो क्या मिला साथियों, ये हमारा, हमारा मतलब इस पूरे एंटायरली का अगर हम लोग बोलेंगे तो साथियों सुप्रीमा वन मिल रहा है, है ना, इस फंक्शन का। तो साथियों सुप्रीमा वन मिल रहा है और that is what non zero, ठीक है ना। क्या मिला साथियों, नॉन जीरो मिला हमारा। तो साथियों यहाँ से एक बात आपको क्या क्लियर करना है, इस चीज को जरूर याद रखिए, इसको बिल्कुल गांठ बांध लीजिएगा कि F N X minus F X है, इसको हमने इस तरह से मॉड फंक्शंस लगाया और वो पॉइंट फाइंड आउट करने की कोशिश करा जहाँ पे सुप्रीमा एग्जिस्ट करता है और चेक करा कि वो क्या एग्जिस्ट कर रहा है। तो साथियों अगर ये नॉन जीरो एग्जिस्ट करता है तो हमेशा याद रखिएगा फंक्शन कभी यूसी नहीं हो सकता, ठीक है। तो इस तरह से ये पता चला। अच्छा, यूसी का मतलब क्या हुआ, uniformly_convergent का मतलब है कि यूनिफॉर्मली डोमेन के प्रत्येक एलिमेंट पे ये uniformly_convergent नहीं है, पॉइंट वाइज तो है, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मतलब एग्जैक्टली एक सिमिलर जो पैटर्न होना चाहिए था वो पैटर्न नहीं है, बातें सीधी सी बोली जा रही है, ठीक है। और एक चीज ये भी गांठ बांध लीजिए कि साथियों अगर पॉइंट वाइज जो लिमिट आता है उसका बिहेवियर एक से ज्यादा हो जाए तो उसके निन्यानवे परसेंट चांसेज हैं कि वो uniform_convergent नहीं होगा, क्योंकि उसका बिहेवियर साथियों चेंज हो रहा है। तो अभी आपने देखा साथियों कि ये pointwise_convergent तो है, लेकिन you, sorry pointwise_convergent है साथियों, बट ये क्या है, uniform_convergent नहीं है। फेल कहाँ पे हुआ, प्रॉब्लम कहाँ पे है, एट एक्स इक्वल्स टू वन पे इसको प्रॉब्लम है, कहाँ पे साथियों इसका प्रॉब्लम हो रहा है? At x equals to one पे। तो साथियों अगर यही फ़ंक्शन हो तो यूसी तो अभी आपने देखा ही, इस पे साथियों वन पे प्रॉब्लम था, वन को इसको डिस्कार्ड कर दिया तो ये मिलेगा। अब बोलिएगा कि सर ये कैसे मिलेगा, आप ये बताइए कैसे मिलेगा। तो ये तो साथियों बिल्कुल सिंपल सी बातें हो गई कि हमने ज़ीरो को हटा ही दिया इस डोमेन से। साथियों क्या करा, ज़ीरो को हटा दिया, हटा दिया तो at x equals to one तो है नहीं, हर एक जगह पे ये सिंगल फ़ंक्शन मिला है, ज़ीरो मिला है। भाई ज़ीरो मिला है तो करना क्या है आपको, है ना, करना क्या है साथियों कि हमारे पास x to the power n है, है ना, x to the power n वाला टर्म्स है, तो यहाँ पे साथियों हमेशा ही करेंगे तो ज़ीरो आएगा, तो ज़ीरो आएगा तो साथियों ये यूसी हो जाएगा, तो प्रॉब्लम इसको है ही नहीं। ठीक है, तो वही मैं बोल रहा हूँ कि ये जो डोमेन जो ये लिखा जाता है, जो डोमेन एक्स है ना ज़ीरो जैसे ज़ीरो ये ये वाला साथियों, ठीक है ना, तो यहाँ से देखें इसको तो हर एक जगह पे ये साथियों ये पास हो जाएगा और ज़ीरो टू वन है, फिर इससे वन आ गया तो वन पे यूसी पॉइंट वाइज तो हो जाएगा, प्रॉब्लम वन पे ही होना है। ठीक है, क्योंकि जब आप करेंगे साथियों सुप्रीमम और x belongs to this domain space, तो f n x minus f of x करेंगे तो बेसिकली आपको बन जाएगा, इस पे वन बन जाएगा, दैट इज नॉन ज़ीरो, है ना। सो ये नहीं, हाफ तो यहाँ पे तो दोनों पास हो जाएगा, इसको तो प्रॉब्लम ही नहीं है हाफ पे, है ना। अब बोलिएगा सर हाफ पे क्यों प्रॉब्लम नहीं है, करके आप बताइए, तो साथ में एक मैं करके भी बता देता हूँ आपको कि ये भी आपको एक तरह से दिखाई दे कि चीज़ें कैसे हो रही है। साथियों ये मैंने लिया ज़ीरो टू हाफ, कुछ भी लेने का मन है आपका, मन है कि थ्री ले लें तो लीजिए थ्री ले लेते हैं, है ना। वन से छोटा है तो हम मज़े में हैं, कैसे मज़े में हैं ये देखिए, पॉइंट वाइज तो आपने देख लिया, सीक्वेंस हमारा यही है साथियों, ज़ीरो पे तो ज़ीरो मिलेगा, है ना, और इसके बीच में जितना भी होगा ये क्या है, वन बाई थ्री को हम लोग बोलेंगे zero point three three three, तो ज़ीरो से बीच में इसमें कुछ भी लेंगे तो इससे वही रहना है, ठीक है। साथियों मैं डायरेक्ट इस पर भी काम करता हूँ, वन ये जब भी लेंगे तो साथियों ये भी ज़ीरो पे करा, तो एफ ऑफ एक्स तो आपको मिल गया कि सर ज़ीरो है, है ना, और प्रत्येक पॉइंट पे लिमिट एग्जिस्ट करा तो point wise convergent, point wise convergent है। आप चेक करना हमको कि सुप्रीमा जो होगा इस फंक्शन का डोमेन के अंदर f n x minus f of x, वो क्या आ रहा है ये आपको चेक करना है। तो देखिए डोमेन क्या है आपके पास, zero to one by three है, तो रख दीजिए एफ एन एक्स रख दीजिए, और एफ ऑफ एक्स क्या है आपको सिर्फ ज़ीरो आ रहा है तो ज़ीरो रख दीजिए। सो सुप्रीमम साथियों ये देखिए यहाँ पे ज़ीरो टू हाफ़ के बीच में साथियों सुप्रीमम कहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा एग्जिस्ट कर सकता है? हाफ़ पे एग्जिस्ट करेगा, ज़ीरो पे ज़ीरो तो है ही। और यहाँ पे सुप्रीमा क्या एग्जिस्ट करेगा? हाफ़ वन बाय है ना, one by two, one by two square dot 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 ऐसे लेके चले जाते, यही होता ज़्यादा से ज़्यादा। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो ही आएगा। One by two to the power n करेंगे तो क्या बनेगा, one by sorry one by three है तो one by three, one by three square, one by three to the power nine dot dot dot. तो सुप्रीमा क्या एग्जिस्ट कर रहा है, वन बाई थ्री इस टाइप का, बस यही नहीं हो सकता और क्या होगा। तो साथियों यही बस यही मैं बताना चाह रहा था कि supremum x belongs to zero to one by three, ठीक है। और ये आपका एफ एन एक्स बचा है यहाँ पे, तो ज़्यादा मत सोचिए। यहाँ पे x equals to one by three पे सुप्रीमा एग्जिस्ट करेगा और लिमिट लगाना मत भूलिएगा, limit n tending to infinity f n x और लिमिट साथियों एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी। और ये देखिए सीक्वेंस क्या है, x to the power n, और इसमें आपको क्या रखना है, वन बाई थ्री, है ना, x equals one by three suprema के टर्म में, so one by three to the power n, तो ये क्या होगा, one by three to the power n, that's also tending to zero. तो साथियों ये भी टेंडिंग टू जीरो हो गया, दैट्स इंप्लाइज यूसी कन्वर्जन, है ना। मतलब जो जो बिहेवियर है साथियों फ़ंक्शन का, वो डोमेन के प्रत्येक एलिमेंट, या आप ये कहें कि एंटायर डोमेन के अंदर ये साथियों कैसा है, क्या है साथियों, एंटायर डोमेन के अंदर यूनिफॉर्म है, है ना। That's why this is known as the uniform convergent. और कुछ एक दो और मैं लिख देता हूँ कि आपको क्लैरिटी मिल जाए। जैसे मैंने वन बाय थ्री लिखा तो पास है, किसी का मन है ये। साथियों जीरो से वन बाय थ्री मतलब वन से छोटा है तो आपको कुछ नहीं सोचना है, वन बाय फाइव लेने का मन है, दोनों लिख दें, ठीक है ना। प्रॉब्लम कहाँ होगा, जब जीरो से वन से बड़ा होगा। किसी ने बोल दिया वन पॉइंट नाइन तो गया, ये तो हो जाएगा, प्रॉब्लम ये होगा, ठीक है साथियों। तो इस टाइप से मेरा बताने का एक वो था। और एक चीज़ ज़रूर याद रखिएगा, जहाँ पे भी हम आपको ये मिलता है कि एफ ऑफ एक्स जो मिलेगा, जो जहाँ पे यूनिक होगा वो रखिएगा निन्यानवे परसेंट केस में वो यूसी बन जाता है। और जहाँ पे साथियों एफ ऑफ एक्स एक से ज़्यादा हो जाएगा उसके बहुत निन्यानवे परसेंट चांसेज है कि वो यूसी कभी नहीं होगा, ठीक है साथियों। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोज में, कुछ और भी क्वेश्चन क्वेश्चन ही लेके मैं आऊँगा साथियों, जिसमें दो टॉपिक्स मेरी कोशिश रहेगी कि या तो रियल कर लाऊं तो दो टॉपिक, या दूसरा टॉपिक लेके आऊँगा साथियों कॉम्प्लेक्स और अप्लाइड में। आप लोग जरूर बताना किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए और जो हेल्पफुल रहेगा वही हम लोग बनाएंगे। मिलेंगे साथियों नेक्स्ट वीडियोज में, तब तक के लिए टेक केयर और जम के मेहनत करें। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि हम लोगों का जो विशेष है वो आपके साथ है और आप डेफिनेटली बहुत अच्छा करेंगे।